Hi guys, welcome back to Moto Rider. Guys, बहुत सारे लोग यामाहा की MT 15 के न्यू मॉडल का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, तो फाइनली दोस्तों आपका इंतजार खत्म हो गया है, क्योंकि यामाहा मोटर ने इस बाइक की ऑफिशियली अनाउंसमेंट डेट रिलीज कर दी है। यानी कि MT 15 का न्यू मॉडल आपको 13 फरवरी को इंडियन मार्केट में लॉन्च होते हुए देखा जाएगा और इस बाइक में आपको काफी सारे चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आखिर MT 15 के न्यू मॉडल में कौन से अपडेट किए गए हैं, क्या बाइक में आपको डुअल चैनल ABS मिलने वाला है और इस बाइक की प्राइस कितनी होने वाली है। सो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इस बाइक में जो पहला अपडेट किया गया है वो किया गया है बाइक के ब्रेकिंग सेटअप में। अब इस बाइक में आपको डुअल चैनल ABS मिलने वाला है, जो MT 15 का 2022 मॉडल है उसमें आपको सिंगल चैनल ABS मिलता था, लेकिन अब MT 15 के न्यू मॉडल में आपको बिल्कुल न्यू डुअल चैनल ABS मिलेगा। बट इसकी वजह से जो बाइक के प्राइस है ना, वो आपको थोड़ा ज्यादा देखने को मिलने वाली है। इस बाइक में जो सेकंड अपडेट किया गया है वो किया गया है बाइक इंडिकेटर में। अब इस बाइक में आपको एलईडी में इंडिकेटर देखने को मिलने वाला है, जिसमें बाइक लुक और नाइट विजिबिलिटी पहले वाले मॉडल के कंपेयर में काफी अच्छी होने वाली है, क्योंकि जो MT 15 का करंट मॉडल है उसमें आपको हाइलोजन में इंडिकेटर दिए गए हैं, जो कि इस बाइक को बिल्कुल भी सूट नहीं करता है। इसके अलावा इस बाइक में आपको न्यू ग्राफिक्स और न्यू थीम देखने को मिलेगी। बाइक में आपको नए कलर के अलॉय व्हील देखने को मिलेंगे, जिससे बाइक का लुक काफी अच्छा लग रहा है। इसके अलावा कंपनी ने इस बाइक के इंजन को अपग्रेड किया है, बाइक के पावर को, बाइक के शो पिकअप को और बाइक के टॉकअप को भी इंक्रीज किया है, जिससे बाइक के परफॉर्मेंस में काफी इंप्रूवमेंट देखने को मिलने वाली है। दोस्तों अगर बाइक के प्राइस की बात करें तो अभी तक यामाहा ने ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया है कि इस बाइक की प्राइस कितनी होने वाली है, बट सोर्स से पता चला है कि बाइक के प्राइस पाँच से छह हजार रुपए ज्यादा होने वाली है। गाइस आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि यामाहा के MT 15 का न्यू मॉडल आपको कैसा लगा और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।